तो इसी बीच राइपूर से एक अच्छी खबर सामने आई है जहां गरीब बच्चों के हित में सरकार ने बड़ा फैसला किया है बतादे की 50 नए स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने का फैसला लिया गया है जून से शुरू होने वाले शिक्षा सत्र से 50 नए स्कूल खोलेंगे बतादे की प्रदेश में स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल का क्रेज बड़ा है तो लगातार 171 आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल है अब इनकी संख्या बढ़ाई जाएगी बतादे की लगातार एड्मिशन को लेकर बहुत सारे बच्चे कतार में खड़े हुए है उसी को लेकर अब सरकार ने बच्चों के हित में एक बड़ा फैसा लिया है जहां भुपेश बखिल ने 50 नए स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने का फैसला किया गया है इसी ख़बर पर और भी जानकारी के लिए सिधे रुक करते हैं मारे साथ में सीनिय रिपोर्टर आकांशा तिवारी लगातार बनी हुई है आकांशा रायपूर से एक अच्छी ख़बर सामने आई है जहां सीनिय भुपेश बखिल ने एक बड़ा फैसला लिया है जहां 50 नए स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने का फैसला लिया है तो आकांशा तिवारी से हमारा संपक तूट चुका है यह ख़बर आपको बता रहे है रायपू से जहां गरीब बच्चों के हित में सरकार ने बड़ा फैसला लिया है बतादे कि 50 नए स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने का फैसला लिया है यह फैसला सीम भुपेश पखेल लिया बतादे कि 2 साल पहले स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल की शुरुवात की गई थी और लगातार इसमें अच्छे परिणाम आने के बाद में अब प्रदेश में 171 स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल हो च जाइ